हेलो बच्चों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं चैप्टर टू के question आंसर्स। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, name five objects which can be made from wood. हमने कोई भी फाइव ऑब्जेक्ट्स लिखने हैं जो वुड से बने हो सकते हैं। तो आंसर है इसका चेयर, टेबल, डोर्स, पेंसिल है, बोट है, बेड है। आपके माइंड में अगर और कोई ऑब्जेक्ट है तो आप वो भी इस आंसर के अंदर लिख सकते हो बच्चों। उसके बाद है हमारे पास next, select those object from the following which shine. हमने नीचे जो उन्होंने ऑब्जेक्ट दिए हैं क्वेश्चन के अंदर, इनमें से हमने वो वाले सिलेक्ट करने हैं जो क्या होते हैं, शाइन करते हैं, शाइनी होती है उनकी सरफेस बच्चों। तो यहाँ पे सबसे पहले है ग्लास बॉल और नेक्स्ट है हमारे पास प्लास्टिक टॉय तो शाइन नहीं करेगा, स्टील स्पून ये भी क्या करेगा, शाइन करेगा। अगर कॉटन शर्ट की बात करें तो ये भी क्या है, शाइन नहीं करेगी बच्चों, ये भी शाइन नहीं करेगा। तो उसके बाद है हमारे पास आंसर में glass ball and steel spoon, क्योंकि ये कैसे बने होते हैं, ये लस्ट्रस मटेरियल्स के बनते हैं, जो चमकदार मटेरियल होता है, जिनकी सरफेस रिफ्लेक्टिंग होती है, शाइनी होती है, ऐसे मटेरियल से ये चीज़ें बनती हैं, जिस वजह से हम इसको कैटेगराइज करेंगे शाइनी मटेरियल्स के अंदर। उसके बाद है बच्चों, name the objects given below with the material from which they could be made. यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट लिखे हैं, कुछ मटेरियल लिखे हैं, हमने बताना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट किस मटेरियल से बना हुआ है। और हमने एक और लाइन उन्होंने बताई आपको, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, remember an object could be made from more than one material. हो सकता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो एक से ज़्यादा मटेरियल का बना हो, एंड ए गिवन मटेरियल, जो मटेरियल आपको दिए हैं बच्चों ये वाले, could be use for making many object. वो मटेरियल हो सकता है कुछ ज़्यादा ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए यूज़ किया हो सकता है, तो ये भी आपने माइंड में रखना है। जैसे बुक है यहाँ पे, तो आपको पता होना चाहिए कि बुक ग्लास से तो नहीं बनी हो सकती, ना ही वो वुड से बनी हो सकती है, तो बुक यहाँ पे ओनली एक ही मटेरियल बन रहा है हमारे पास, वो है पेपर। तो चलिए नेक्स्ट है हमारे पास टम्बलर। टम्बलर जो है ये ग्लास से बना हो सकता है, यस ये ग्लास से बना हो सकता है। और ये किससे बना हो सकता है, ये प्लास्टिक से भी बना हो सकता है। यही बात आ गई ना कि जो ऑब्जेक्ट है वो मोर देन वन मटेरियल से बना हो सकता है। अगर हम टम्बलर के अंदर आंसर लिखेंगे तो वो आ जाएगा ग्लास और वो क्या आ जाएगा, प्लास्टिक बच्चों। अगर बुक की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ पेपर ही इसका ऑप्शन मटेरियल में आ रहा है। चेयर अगर हम देखें तो चेयर भी किस मटेरियल से बनी हो सकती है बच्चों, चेयर वुड से भी बन सकती है और चेयर प्लास्टिक से भी बन सकती है। टू मटेरियल है हमारे पास, तो चेयर के अंदर भी वुड और क्या है, प्लास्टिक, दोनों ही मटेरियल आएंगे बच्चों। टॉय जो है ये किस चीज़ का बना हो सकता है? सेम वे टॉय जो होते हैं ये वुड से भी बने हो सकते हैं, प्लास्टिक से भी बने हो सकते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ पे भी वुड और प्लास्टिक इसका आंसर आ रहा है हमारे पास। उसके बाद आगे शूज़, शूज़ जो होते हैं ये किसके बने होंगे बच्चों? शूज़ बने होंगे लेदर। शूज़ किससे बने होंगे? लेदर। ग्लास से तो शूज़ नहीं बनेंगे, ना ही वुड से बनते हैं, ना पेपर से, ना ही प्लास्टिक से। तो हमारे पास जो शूज़ हैं वो लेदर से बनते हैं। तो ऐसे इसका हमने क्या देना है बच्चों, आंसर देना था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास ट्रू एंड फॉल्स की स्टेटमेंट्स हमने बतानी है। यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट गिवन है, उनमें से बताना है कि कौन सी ट्रू है और कौन सी फॉल्स है। फर्स्ट स्टेटमेंट है stone is transparent while glass is opaque. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ट्रांसपेरेंट क्या होता है और ओपेक क्या होता है, तभी आप इनके आंसर दे सकते हो बच्चों। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि जो ट्रांसपेरेंट होती हैं ना चीज़ें, हम उनके बीच में से देख सकते हैं, ठीक है ना। जैसे एयर है, आप एयर के बीच में से सब कुछ देख पा रहे हो बड़ा इजीली। ऐसे अगर आपके सामने कोई कांच रख दें, ग्लास रख दें प्लेन, उसके दूसरी साइड भी आपको बड़ा अच्छे से नज़र आएगा, ठीक है ना बच्चों। जैसे आपकी स्पेक्स होती हैं, उनके ग्लास होते हैं ना स्पेक्स के, कांच के बने होते हैं शीशे जिसे आप सिंपल बोल देते हो, तो उसके आर पार आप बड़ा इजीली देखते हो। तो वो सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट ओपेक होती हैं बच्चों, जिसके दूसरी साइड आपको नहीं दिखता। जैसे वॉल है आपके रूम की, आपको नहीं पता है कि वॉल की दूसरी तरफ क्या है, नहीं पता है ना, तो वो होती हैं ओपेक चीज़ें। तो चलिए अब हम देखें स्टोन, आपको क्या लगता है कि ट्रांसपेरेंट आपके सामने एक बड़ा सारा स्टोन रख दें, एक पहाड़ है मान लो, क्या आप देख सकते हो उसके पीछे भी कि है क्या? उसके बीच में से आपको नज़र आएगा? बिल्कुल नहीं नज़र आएगा, क्योंकि स्टोन जो है ये ट्रांसपेरेंट नहीं है। और ग्लास क्या है, वो ओपेक है, ये भी गलत है। ग्लास क्या होता है, ट्रांसपेरेंट, और स्टोन होता है ओपेक, ये अपोजिट लिख दिया, तो भी ये स्टेटमेंट क्या आ जाएगी बच्चों, ये स्टेटमेंट बन गई है फॉल्स। क्लियर। नेक्स्ट है हमारे पास a notebook has lustre while eraser does not. वो कहते हैं कि जो आपकी नोटबुक है बहुत शाइनी होती है, इरेजर शाइनी नहीं होती है। तो कभी आपने देखा है कि आपके बैग में बहुत सारी नोटबुक है, बहुत ज़्यादा शाइनिंग शाइनिंग करती हैं आपकी बुक्स? ऐसा तो नहीं होता है। तो बुक में तो कोई शाइन हमें नज़र नहीं आई, ना ही कोई इरेजर में। तो ये क्या है बच्चों, ये भी एक फॉल्स स्टेटमेंट है। Next, chalk dissolves in water. आपके पास वाटर का है यहाँ पे एक ग्लास, उसके अंदर चॉक को हमने डिसॉल्व करना है, पाउडर बना लो आप चॉक का, तो बेटा आप देखोगे कि क्या आपको क्या लगता है कि वो डिसॉल्व हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा। डिसॉल्व होने का मतलब होता है कि आपने कोई भी पानी के अंदर चीज़ डाली है, डालने के बाद वो बिल्कुल डिसॉल्व हो गई है, आपको दिखनी बंद हो गया, बिल्कुल उसके अंदर गायब हो गई। तो ऐसा तो नहीं है। चॉक जो है ये बिल्कुल भी इसके अंदर डिज़ोल्व नहीं होता है। थोड़ी देर के लिए जब तक आप घुमाओगे तब आपको लगेगा कि यस डिज़ोल्व है, लेकिन थोड़ी देर बाद वो क्या हो जाएगा, सेटल डाउन हो जाएगा।
तो ये स्टेटमेंट भी क्या है बच्चों, फॉल्स है। ठीक, नेक्स्ट है a piece of wood float on water. आपको क्या लगता है कि वुड का एक छोटा सा पीस पानी के ऊपर क्या फ्लोट कर सकता है? बोट को आप माइंड में लेके, बोट भी तो वुड से बनती है, फ्लोट करती है ना, तो यस ये तो ट्रू आ गया है हमारे पास, वुड तो पानी के ऊपर क्या करती है बच्चों, फ्लोट करती है। नेक्स्ट है sugar does not dissolve in water. पानी है उसके अंदर चीनी डालो और उसको आप डिसॉल्व करो, आपको क्या लगता है वो घुल जाएगी या एज इट इज़ पड़ी रहेगी उसके अंदर? नहीं बच्चों, वो बिल्कुल डिसॉल्व हो जाएगी, डिसअपियर हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कहाँ चले गए शुगर क्रिस्टल्स। तो ये स्टेटमेंट क्या हो रही है यहाँ पे, फॉल्स है, क्योंकि वो तो डिसॉल्व होती है, ये वो बोल रहे हैं कि नहीं होती है, तो ये गलत बोल रहे हैं। तो चलिए नेक्स्ट है हमारे पास ऑयल मिक्सेस विद वाटर। आपको क्या लगता है कि जो ऑयल होता है ये पानी में मिक्स हो जाता है या नहीं होता है? तो ये भी क्या है, एक फॉल्स स्टेटमेंट बन गई है हमारे पास बच्चों, क्योंकि ऑयल जो होता है ये पानी के साथ मिक्स नहीं होता है, ठीक है ना। तो उसके बाद है sand settles down in water. आपको क्या लगता है कि पानी के अंदर जो सैंड होगी वो नीचे बैठ जाएगी? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, तो ये है true. Vinegar dissolve in water, पानी है उसके अंदर विनेगर डालो, विनेगर क्या है भाई? विनेगर होता है सिरका, जिसे, जिसके अंदर पिकल हम मोस्टली डालते हैं, किचन के अंदर ये अवेलेबल होगा। इसके दो तीन ड्रॉप्स आप डालो, ठीक है ना, तो आप देखोगे कि वो पानी के अंदर बिल्कुल गायब हो जाएगा, मीन्स उसके अंदर वो डिसॉल्व हो चुका है। तो ये भी क्या है बच्चों, एक ट्रू स्टेटमेंट है। तो ये थे आपके ट्रू एंड फॉल्स। उसके बाद है नेक्स्ट, देखें क्या है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, given below are the names of some objects and materials. देखो बच्चों, उन्होंने आपको कुछ ऑब्जेक्ट कुछ मटेरियल के नेम दिए हैं, तो उसके बाद ये कुछ ऑब्जेक्ट हैं यहाँ पे जो मेंशन किए हुए हैं उन्होंने, ठीक है बच्चों। ग्रुप देम एज, हमने उनको ग्रुप वाइज क्या करना है, क्लासीफाई करना है, उनमें से राउंड शेप वाले कौन से हैं और अदर शेप कौन सी है, जिनकी राउंड नहीं होगी तो उनकी कोई अदर शेप होगी। उनमें से खाने वाली चीज़ें कौन सी हैं, ईटेबल कौन से हैं और नॉन ईटेबल कौन से हैं। चलें अब देखते हैं, राउंड शेप वाले निकाल लेते हैं पहले बच्चों। वाटर आपको क्या लगता है वो राउंड शेप है? बिल्कुल नहीं है, वाटर की तो कोई शेप ही नहीं होती है, ठीक है, इरेगुलर है। हम उसको जिस मर्जी कंटेनर में रखें वो वैसा ही क्या ले लेता है, शेप ले लेता है। तो बास्केटबॉल ये क्या है हमारे पास, राउंड है बच्चों, ऑरेंज भी राउंड होता है, शुगर नो, ये तो क्रिस्टल फॉर्म में होती है ना, छोटे छोटे से ऐसे, तो ये भी राउंड नहीं है। ग्लोब क्या होगा आपका, राउंड होगा, यस बिल्कुल ग्लोब। उसके बाद एप्पल भी राउंड है, ठीक है, ये आपका इधर आना था, एप्पल भी राउंड है। और then picture जो घड़ा होता है ये भी क्या होता है, ये भी राउंड होता है। ऐसे देखा है ना आपने, घड़ा थोड़ा सा ऐसे नहीं होता, गोल सा राउंड सा। तो ये थी हमारे पास कुछ राउंड शेप वाली चीज़ें।
अदर शेप किसकी है? वाटर की अदर शेप थी और शुगर की। यहाँ पे दो ही बच गए थे ना, ये वाला और ये वाला, बाकी तो सारे हमने यहाँ पे मेंशन करे हैं। उसके बाद है बच्चों ईटेबल्स, खाने वाली चीज़ें कौन सी हैं? यहाँ पे वाटर है, ये हम यूज़ करते हैं खाने के लिए, पीने के लिए। उसके बाद ईटेबल में ही आ जाएगा ना बच्चों। उसके बाद है बास्केटबॉल को तो नहीं खाएंगे, ऑरेंज को खा लेंगे बिल्कुल, शुगर को भी खाने में यूज़ करेंगे बिल्कुल, ग्लोब को नहीं खाएंगे, ये नहीं आएगा, एप्पल को भी हम खा सकते हैं, ये वाला पिक्चर हम खा नहीं सकेंगे, ठीक है। तो बहुत ईजी था ये तो, तो खाने वाली चीज़ें हमने यहाँ पे लिख दी हैं। उसके बाद है नॉन ईटेबल्स कौन से हैं? नॉन ईटेबल्स जैसे बास्केटबॉल थी और ग्लोब हो गया है और अर्दन पिचर, ये क्या है हमारे पास? नॉन ईटेबल्स, जो हम खा नहीं सकते, खाने के लिए यूज़ नहीं कर सकते। क्लियर? नेक्स्ट है बेटा आपके पास question, list all items known to you. आपको उन आइटम्स के नेम लिखने हैं जो आपको पता है, जो पानी के ऊपर फ्लोट करते हैं, ठीक है। और चेक करना है, check and see if they will float on an oil और केरोसिन, और चेक करना है कि क्या वो चीज़ें ऑयल और केरोसिन के ऊपर भी फ्लोट करेंगी या नहीं। तो यहाँ पे कुछ आइटम्स लिखी हैं मैंने जो पानी के ऊपर फ्लोट करती हैं, जैसे पेपर है, पॉलीथीन के बैग कभी देखे होंगे, पॉन्ड के ऊपर ऐसे लोगों ने फेंके होते हैं ना, कितने ऊपर ऊपर फिरते होते हैं, ऐसे फ्लोट करते होते हैं, ठीक है ना। ऐसे ही फेदर है, छोटा सा पंख, वो लाइट वेट होता है। प्लास्टिक बॉटल्स देखी होंगी आपने पानी के अंदर गिरी हुई ऊपर ऊपर ऐसे, ठीक है, फ्लोट करती हुई। स्पॉन्ज वो भी फ्लोट करती है। हेयर आपका, ठीक बच्चों, वुड, थर्मोकोल, बैलून, ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ आइटम्स हैं जो क्या करती हैं, पानी के ऊपर फ्लोट करती हैं। और यूजली ये सारी चीज़ें ऑयल और केरोसिन के ऊपर भी क्या करती हैं, फ्लोट करती हैं बच्चों। नेक्स्ट हमने यहाँ पे क्या करना है, ऑड वन को क्या करना है, फाइंड आउट करना है, ठीक है। जो आपको लगे यहाँ पे फिट नहीं हो रहा है, ऑड है, बिल्कुल मैच नहीं कर रहा है। तो जैसे चेयर है, बेड है, टेबल है, बेबी आ गया यहाँ पे एक कप बोर्ड। तो आपको क्या लगता है कि बेबी का यहाँ पे क्या कनेक्शन है? चेयर किसकी बनी हो सकती है? वुड की, बेड भी वुड का बना है, टेबल भी, कप बोर्ड, ये सारे वुड से बने। बेबी तो नहीं वुड से बना है, तो यहाँ पे ऑड क्या है बच्चों? ऑड है यहाँ पे बेबी। और इसको और चीज़ों से भी हम कैटेगराइज करते हैं, ये सारी चीज़ें नॉन लिविंग हैं और बेबी यहाँ पे लिविंग आ गया, ठीक। नेक्स्ट है rose, jasmine, boat, marigold, lotus. तो आप देखो कि ये सारे किसके नेम है, फ्लावर्स के नेम है, और यहाँ पे एक बोट ही एक अकेला अकलौता बचा है जो यहाँ पे फिट नहीं होगा, बाकी सारे कौन क्या है यहाँ पे बच्चों, फ्लावर हैं। नेक्स्ट है एल्यूमिनियम, आयरन, कॉपर, सिल्वर, ये सारी मेटल्स हैं आपके पास। ये क्या है, सारी शाइनी हैं, मेटल्स हैं। और सैंड जो है यहाँ पे ये क्या है, मेटल नहीं है, तो सैंड ही यहाँ पे एक ऑड क्या है हमारे पास, ऑड वन है। नेक्स्ट है बच्चों शुगर, सॉल्ट, sand, copper sulphate. तो अगर आप देखो तो आपको क्या लगता है यहाँ पे कौन सा आपको क्या लग रहा है ऑड वन? तो हम इसको सॉल्युबिलिटी के बेस पे देखते हैं। सैंड जो है ये पानी में नहीं घुलती है, शुगर भी घुल जाता है, सॉल्ट भी घुल जाता है, ऐसे कॉपर सल्फेट भी बेटा एक केमिकल होता है जिसको आप पानी में अगर डालोगे तो वो भी क्या हो जाता है, डिजॉल्व हो जाता है, मिक्स हो जाता है। तो यहाँ पे ऑड वन क्या है, सैंड है। तो ये थे आपके एनसीईआरटी के आंसर्स। इसके बाद हम डिस्कस करने जा रहे हैं बेटे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस। इस चैप्टर में से हमने कुछ फाइंड आउट किए हैं, आपको एग्जामिनेशन के लिए ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो आप इनको देखना कौन-कौन से हैं बच्चों। सबसे पहले है हमारे पास, जैसे कि आपका चैप्टर ही Sorting Materials into Groups है ना, ग्रुप्स का मतलब होता है उनको क्लासीफाई करना, उनको अरेंज करके रखना, तो इसको हम क्लासिफिकेशन भी बोल सकते हैं। तो क्वेश्चन बनाया है हमने, डिफाइन क्लासिफिकेशन क्या होता है। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है it means grouping things on the basis of their similarities and dissimilarity. मान लीजिए आपके पास बहुत सारी राउंड सी चीज़ें हैं, कुछ स्क्वेयर सी चीज़ें हैं, कुछ ट्राई एंगल सी चीज़ें हैं, और आपने इनको ग्रुप वाइज करना है, तो आप क्या करोगे, आप देखोगे उनके अंदर सिमिलैरिटीज़ क्लियर, ये सारी सिमिलर हैं तो इनको एक साइड कर लोगे, और डिसिमिलैरिटी भी तो देखोगे ना, ये इससे मैच नहीं करती है। अगर मान लीजिए आपने गलती से स्क्वायर उठा लिया, आप देखोगे नहीं ये तो सिमिलर नहीं है, ये तो डिसिमिलर हो गया है, तो मीन्स हम similarity as well as dissimilarity दोनों के बेसिस पे चीज़ों को क्या करते हैं बच्चों, क्लासीफाई, उनको ग्रुप वाइज कर लेते हैं डिवाइड। क्लियर? तो ये कर लिए हमने, तो जो सिमिलर थे वो एक साइड कर दिए, जो उनसे सिमिलर नहीं थे वो हमने साइड कर लिए, दोनों ही हमने प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पे यूज़ किया। ठीक, next one, what is combustible materials? क्या होते हैं मटेरियल्स जो कंबस्टेबल होते हैं, जलने वाले मटेरियल बच्चों, जो चीज़ें जल सकती हैं। ठीक है, the material which burns on heating at a particular temperature. आप कोई भी मटेरियल रखो, अगर आप उसको थोड़ा सा टेम्परेचर दो, गर्म करना तो पड़ेगा, अपने आप तो वो जलने नहीं लगेगी, ठीक है ना, उसको थोड़ा हम हीट देंगे तभी वो जलेगी ना। तो जब अगर वो मटेरियल जलना शुरू कर दे बेटा, तो वो होते हैं कंबस्टेबल मटेरियल्स। ठीक है, तो जैसे एग्जाम्पल में आप जैसे पेपर हो गया है, वुड है, ये कंबस्टेबल है। ठीक, नॉन कंबस्टेबल जैसे स्टोन है, उसको आप जितना मर्जी गर्म कर लो तो वो नहीं जलेगा, तो ये आ गया नॉन कंबस्टेबल, जो नहीं जल सकते हैं। ठीक, ये लीजिए मैंने दोनों ही आपको बता दिए। Next, define soluble substances. Soluble substances क्या होते हैं बच्चों? सब्सटेंसेस that completely disappear. मान लीजिए वाटर है, उसके अंदर कोई सब्सटेंस डाला आपने, वो कंप्लीटली उसके अंदर गायब हो गया, डिसअपियर हो गया है, और डिसॉल्व इन वाटर।
ठीक है, और पानी में क्या हो गया, वो डिजॉल्व हो गया। आर सॉल्यूबल इन वाटर, वो चीज़ें क्या होती हैं, सॉल्यूबल इन वाटर होती हैं, या फिर वो क्या होते हैं, सॉल्यूबल सब्सटेंसेस होते हैं। जैसे कि सॉल्ट है, शुगर है, अभी पीछे हमने बात की है कॉपर सल्फेट भी आप यहाँ पे लिख सकते हो, यू आर साइंस स्टूडेंट्स तो आप लिख सकते हो इसका कॉपर सल्फेट भी आंसर में। Next one, what type of substances is called translucent? कौन से सब्सटेंसेस को ट्रांसल्यूसेंट बोला जाता है बच्चों? हमारे पास थ्री टाइप के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, सब्सटेंस होते हैं। एक होते हैं ट्रांसपेरेंट, अभी हम पीछे बात करके आए हैं। एक होते हैं हमारे पास ट्रांसल्यूसेंट, हमने इस चैप्टर में डिटेल में सारी चीज़ें डिस्कस की हैं बच्चों, एक बार फिर भी बता रही हूँ मैं आपको। ट्रांसपेरेंट, मान लीजिए कोई मटेरियल है, आपको इसके पीछे बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है, क्लियर क्लियर देख सकते हो आप। ट्रांसल्यूसेंट में से थोड़ा सा क्या लगेगा, ब्लर, ब्लर क्या होगा, नज़र आएगा, बिल्कुल धुंधला सा जिसे आप बोल सकते हो, तो नॉट क्लियर, नॉट क्लियर, ठीक। ओपेक होता है तो उसके तो बिल्कुल ही नहीं नज़र आएगा आपको पीछे क्या है, नहीं पता लग रहा, कुछ भी नहीं दिखेगा, ठीक है, नॉट विजिबल एनीथिंग, आपको नहीं पता चल रहा उसके पीछे क्या है। तो अभी पता चल गया होगा कि ट्रांसलूसेंट सब्सटेंसेस कौन से हैं। The materials through which objects can be seen but not clearly, आपको दिखेगा मटेरियल क्या पड़ा है उसके पीछे, लेकिन वो क्लियर नहीं दिखेगा। जैसे कि कई बार आपका ऑयली पैच होता है पेपर में, थोड़ा सा आपका पेपर वो बन जाता है ना ट्रांसल्यूसेंट, आपको उसके पीछे थोड़ा सा ब्लर सा नज़र आता है, ठीक बच्चों। तो ये है ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स। आप कुछ और भी एग्जाम्पल्स फाइंड आउट करके रखो और हमें कमेंट में आंसर में भेजना बच्चों। What do you mean by the term transparent? आ गया है हमारे पास ट्रांसपेरेंट का डेफिनेशन, आपने लिखना है यहाँ पे क्या मतलब है इसका। दो सब्सटेंसेस और materials through which things can be seen clearly, word आप यहाँ पे ऐड कर लो क्लियरली, जिसके बीच में से आप क्लियरली देख सकते हो वो चीज़ें होती हैं ट्रांसपेरेंट। वाटर है, ग्लास है, एयर भी आप लिख सकते हो यहाँ पे बच्चों। तो ये था ट्रांसपेरेंट। नेक्स्ट है what is the difference between hard and soft materials. क्या डिफरेंस होता है हार्ड एंड सॉफ्ट मटेरियल्स में? बच्चों आपको पता है कि जो सॉफ्ट मटेरियल होते हैं, जैसे स्पॉन्ज देख लीजिए, कॉटन का कोई आप देख लो थोड़ा सा, ठीक है, मांस लो, और भी बहुत सारी सॉफ्ट चीज़ें हैं, बैलून है वो भी थोड़ा सॉफ्ट, आप उनको क्या कर सकते हो, कंप्रेस कर सकते हैं, हम उनको क्या कर सकते हैं, दबा सकते हैं। वो सॉफ्ट चीज़ें को आप ऐसे प्रेस कर सकते हो ना, दबा सकते हो हैंड में रख के, और हम, हम उनको क्या कर सकते हैं, स्क्रैच्ड कर सकते हैं, ठीक है। स्क्रैच मीनिंग जैसे मान लीजिए बटर देखा होगा आपको, थोड़ा सा बताती हूँ, बटर बहुत सॉफ्ट होता है, मान लीजिए थोड़ा मेल्ट हो गया बटर, तो अगर आप इसको स्पून से ऐसे करोगे तो बिल्कुल ईजीली वो स्क्रैच हो जाएगा ना, बिल्कुल ईजी। अगर आप उसको फ्रिज में रख दो बटर को पूरा फ्रिज में, वो पूरा ठंडा हो गया, आइस में इतना हार्ड हो जाएगा ना फ्रिज में बटर, फिर आप उसको स्पून से जब स्क्रैच करने की कोशिश करोगे ना तो वो नहीं हो पाएगा, थोड़ा हार्ड हो जाएगा। तो बेटे सॉफ्ट मटेरियल जो होते हैं ये कंप्रेस हो जाते हैं इजीली और इनको स्क्रैच भी कर सकते हो आप इजीली, जबकि जो हार्ड मटेरियल होते हैं it is difficult to compress, ठीक है, वो उनको डिफ़िकल्ट, ऐसे कोई वॉल है उसको आप दबाओ, हैंड आप नहीं दबा सकते ना हैंड के साथ, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उसको, वो होती हैं हार्ड मटेरियल्स। क्लियर? नेक्स्ट है हमारे पास डिफाइन इनसॉल्युबल मटेरियल्स। जैसे हमने सॉल्युबल पढ़ा है ऐसे इनसॉल्युबल मटेरियल्स भी होते हैं बच्चों, जो क्या होते हैं वाटर के साथ मिक्स नहीं होते हैं and do not disappear even after we stir for a long time. चाहे आप उनको घोलते रहो, स्टिर करते रहो, ऐसे चम्मच लेके पूरा कोशिश करो कि वो घुल जाएं, पर वो डिज़ोल्व नहीं होंगे। ऐसे मटेरियल होते हैं बेटा इनसॉल्युबल। एग्जाम्पल में अगर हम देखें जैसे सैंड है बच्चों और चॉक लिख सकते हो आप, तो ये कुछ मटेरियल हैं जो क्या हैं हमारे पास इनसॉल्युबल होते हैं वाटर के अंदर। तो ये थे बच्चों आपके पास question answer NCERT and आपके कुछ इन टेक्स्ट क्वेश्चंस जो हमने फाइंड आउट किए और आपको आंसर बताए। I hope you like this video. Thank you so much.